हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 algebra का Practice Set 4.4। हम लोगों ने इसका एक लेक्चर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, Lecture 1, जिसमें मैंने आपको पहले दो questions and theorem on equal ratio सिखाया था एंड इसका हम लोगों ने ये फोर्थ क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया था। फोर्थ क्वेश्चन हमने 4.3 के मेथड से ही किया था because वो ज़्यादा सिंपल था। आज हम लोग इसका एक ही क्वेश्चन बचा है, थर्ड वाला, वो सॉल्व करेंगे। लेकिन अगर आपने Lecture 1 नहीं देखा है तो यहाँ पे आई के बाजू में उसका लिंक आएगा, वो लिंक पे क्लिक कीजिए, आपको अलजेब्रा के सारे लेक्चर्स वहां पे मिल जाएंगे। लाइन वाइज मैंने हर एक प्रैक्टिस सेट के हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन अपलोड कर दिया है। थर्ड क्वेश्चन में आप देखेंगे तो आपके पास 5 सब क्वेश्चंस हैं। अभी इसमें से थोड़े टाइप्स हैं। टाइप्स मतलब ये जो सेकंड वाला है ना, सेकंड वाला एंड ये थर्ड वाला, ये बहुत ही पपलू क्वेश्चन है। तो पहले हम लोग इससे शुरू करेंगे ताकि आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट ठीक से बैठ जाए। इसका मतलब ये नहीं कि बाकी सब जो है वो डिफिकल्ट है, लेकिन ये सेकंड और थर्ड तो एकदम ही पपलू लेवल क्वेश्चन है। तो पहले हम लोग सेकंड से शुरू करेंगे। सेकंड क्वेश्चन में दिया है if x upon three x minus y minus z is equal to y upon three y minus z minus x is equal to z upon three z minus x minus y. ये तीन रेशियोज हैं, दिख रहा है, एक Ratio, दूसरा Ratio, तीसरा Ratio. कितना भी कॉम्प्लिकेटेड हो, it is nothing but something upon something ना। तो एक Ratio हो गया, ये दूसरा Ratio हो गया, ये तीसरा Ratio हो गया। एंड उसने क्या दिया है, x plus y plus z is not equal to zero. अब ये कंडीशन देख के बहुत डिफिकल्ट लगती है, लेकिन जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा तो उसमें थर्ड या फोर्थ स्टेप में ये यूज हो जाएगा, ठीक है। तब आपको मैं मतलब समझाऊंगा कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये क्वेश्चन में नहीं देता ना तो हम लोग इसका आंसर इतना मस्त लिखते हैं ना। Then show that the value of each ratio, कितने Ratio देखो यहाँ पे, 1 2 3, ईच Ratio मतलब हर एक का वैल्यू इज इक्वल टू 1। तो आपको प्रूव करना है इन शॉर्ट कि इधर इक्वल टू 1 आना चाहिए, ठीक है। This equal to 1, this equal to 1 and this is also should be equal to 1। चलो यूज करते हैं इसको थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज में। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लिखेंगे कि ये जो तीन रेशियोज हैं, देखो ये तीन Ratio एक दूसरे को तो इक्वल ही है, ठीक है। ये तीनों रेशियोज का वैल्यू हम ले लेते हैं के, ठीक है। अब मैं के लिखूंगा हर जगह, नहीं तो हर जगह this equal to this equal to this, फिर इक्वल टू इन तीनों को कंबाइन करेंगे तो सब बार बार लिखना पड़ेगा ना। हम तो लेजी लोग हैं, हम के लिखेंगे ताकि बार बार हमको सिर्फ के लिखना पड़े। तो अब मैं यहाँ पे ऐसा लिख सकता हूँ क्या, therefore k is equal to, मुझे बताओ ये तीनों को ऊपर मैंने ऐड कर दिया सपोज, ठीक है, ये बड़ा सा डैश डाला और यहाँ पे लिखा x और उसके नीचे लिखा three x minus y minus z plus फिर ये y और यहाँ पे नीचे प्लस हो जाएगा three y minus z minus x plus z, अगर ऊपर z plus किया तो इधर z के नीचे वाला भी प्लस होगा। देखो जैसे y plus किया तो y के नीचे वाला भी आएगा, x था तो x के नीचे वाला भी आएगा, वैसे z किया तो z के नीचे वाला भी आएगा। क्या था z के नीचे? Three z minus x minus y। ये कैसे किया मैंने? ये तीनों रेशियोज इक्वल थे, तीनों को हम लोग कैसे भी कंबाइन कर सकते हैं, लेकिन कंबाइन जैसे न्यूमरेटर को किया सेम तरीके से डिनोमिनेटर को कंबाइन करने का ये रूल है। कौन सा रूल है ये? By theorem on equal ratios. तो मैंने यहाँ पे x plus y plus z किया ऊपर, तो नीचे भी उनके जो डिनोमिनेटर थे वो भी प्लस होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे रीजन में लिख देंगे by theorem of equal ratios या by theorem on equal ratios. तो यहाँ पे ऊपर x plus y plus z तो ऐसे का ऐसा आ गया, ये by theorem of equal ratios reason लिख दिया मैंने। अब ये साइंस क्यों बनाई है, यहाँ पे देखो इसके पास x है, इसके पास x है और इसके पास x है, तो इनको साथ में लिख सकता हूँ मैं। तो मैं यहाँ पे इनको साथ में लिख रहा हूँ, क्या है वो? Three x minus x minus x, ऐसा ही है ना, three x minus x minus x, तो साथ में लिख दिया। अब y वाला टर्म देखो, एक इधर है, एक इधर है, एक इधर है, इसमें देखो ये माइनस वाई है, ये माइनस वाई है, ये प्लस थ्री वाई है, तो मैं प्लस थ्री वाई को पहले लिख रहा हूँ, तो मुझे मिलेगा प्लस थ्री वाई, उसमें माइनस वाई माइनस वाई। फिर क्या है हमारे पास? फिर हमारे पास z वाला टर्म है, देखो यहाँ पे माइनस जेड माइनस जेड और प्लस थ्री जेड, तो पहले प्लस थ्री जेड लिख दो, तो मैं यहाँ पे प्लस थ्री जेड लिख रहा हूँ, बाद में दो माइनस जेड थे ना इसके पास, देखो यहाँ पे minus z minus z and three z, सारे टर्म्स के नीचे देखो साइन आ गया, मतलब हम लोग ने हर एक टर्म यहाँ पे लिख दिया, गलती से एक भूल मत जाना। ओके, अब देखो इसको आगे सॉल्व करते हैं। ऊपर तो कोई बदलाव नहीं हो, बेचारा सीधा साधा x plus y plus z ही रहेगा। इधर मैंने ज़्यादा स्पेस देके लिखा था ताकि आपको समझ में आए कि डिनोमिनेटर्स अलग से आ रहे हैं। X plus y plus z ज़्यादा स्पेस दे के लिखो कि एकदम बाजू बाजू में लिखो, प्लस तो प्लस होता है ना, तो ये ऊपर वाला तो ऐसे का ऐसा रहेगा, नीचे क्या होगा देखो थ्री एक्स माइनस ये वन है, ये वन है, ठीक है, कुछ नहीं मतलब, तो एक्स है सबके पास, तो हम लोग नंबर्स ऐड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा टू, टू माइनस वन आ जाएगा वन, तो मुझे मिलेगा वन एक्स, जिसको मैं लिख सकता हूँ एक्स। सिमिलरली यहाँ पे देखो थ्री माइनस वन दिख रहा है, तीनों के पास y है, तो मैं थ्री माइनस वन करूंगा तो आएगा टू, फिर टू माइनस वन करूंगा तो आ जाएगा वन वाई, जिसको मैं लिख सकता हूँ y। यहाँ पे भी सेम दिख रहा है, दिख रहा है one one, three minus one minus one क्या होता है, three minus one minus one होता है वन ना, three minus one two, two minus one one. या तो आप ऐसा भी कर सकते हो three minus one minus one को पहले इसको कर लो, माइनस वन माइनस वन हो जाएगा minus two, three minus two आ जाएगा वन, तो इधर भी आपको मिलेगा वन जेड, जिसका मतलब होता है जेड। तो आपके पास ऊपर x plus y plus z था, नीचे भी आपके पास आ गया x plus y plus z। ये देखो मैंने इसको सॉल्व किया, तो मुझे मिला एक ये वाला x, फिर मैंने इसको सॉल्व किया तो मिला ये y, एंड मैंने इसको सॉल्व किया तो मुझे मिला ये z। ये अंडरलाइन नीचे से हटा रहा हूँ, नहीं तो आपको समझेगा कि डिवीजन, मतलब ये डिनोमिनेटर में भी डिवीजन हो रहा है, ठीक है। तो उसको हम लोग इरेज कर देंगे। अब देखो ऊपर नीचे दोनों जगह सेम टर्म है। What is five upon five? Five one jar five one jar cut हो जाता है ना, आप कट कर सकते हो ना। तो ये लाइन मैं छोटा कर रहा हूँ, तो यहाँ पे इसको ऐसे लिख दिया और बड़ा लाइन लिखा था तो कंफ्यूजन हो रहा था ना। ये सबको सॉल्व करके आपको यही मिल रहा है नीचे, ऊपर नीचे दोनों जगह सेम टर्म है। अब अगर ये x plus y plus z zero होता तो यहाँ पे क्या हो जाता? अगर x plus y plus z zero होता तो ऐसे आता ना, जीरो, नीचे जीरो आया, मतलब आपको किसी चीज को जीरो से डिवाइड करना है। आप कोई भी चीज को जीरो से डिवाइड कर सकते हो क्या? इम्पॉसिबल है करना। इसलिए x plus y plus z zero तो हो ही नहीं सकता। इसीलिए यहाँ पे जो ये लाइन दिया है ना कि x plus y plus z not equal to zero, उसने बताया है कि भाई नहीं है जीरो। अगर ये नहीं दिया होता ना तो हम लोग इधर तक आंसर लाते और फिर बोलते बस यही आंसर है, घर पे जा, ठीक है। लेकिन उसने बोला है कि x plus y plus z zero नहीं है, तो हम लोग ऊपर नीचे कट कर सकते हैं। सेम है ना, अगर टू अपॉन टू होता तो आप टू वन जार टू वन jar cut कर देते ना। सेम चीज ऊपर नीचे है तो आप कट कर सकते हो और आप लिख सकते हो आंसर क्या आएगा कट करके वन ना। फाइव अपॉन फाइव क्या होता है, five one jar five one jar one upon one one. Same number upon same number किया तो वन ही आता है। आपको अच्छे से कैंसिल करके बताना है तो मैं कैंसिल करके भी बता देता हूँ, ठीक है। बट कैंसिल किया तो यहाँ पे रीजन लिखना पड़ेगा, because x plus y plus z is not equal to zero, ये उसने क्वेश्चन में दिया था। अगर नहीं दिया होता तो हम लोग ये कैंसिल नहीं करते और आंसर को यहीं पे छोड़ सकते थे, ठीक है। तो हमको इक्वल टू वन आ गया। क्या है equal to one? K equal to one. तो हम लोग यहाँ पे नीचे लिख देते हैं k is equal to one. But k क्या है? के तो यहाँ पे है ना, मतलब के के जगह पे वन आ गया तो देखो this is equal to one, this is equal to one, this is equal to one, तो each ratio equal to one हो गया ना। तो मैं यहां पे बोल सकता हूं therefore each ratio is equal to one. और यही पूछा था, इसलिए हम नीचे बहुत ही खुशी खुशी लिखेंगे hence comma proved full stop. Okay, मस्त है ना क्वेश्चन? पूरा सोल्यूशन एक बार देख लो। इसको ना लिखने के बहुत सारे तरीके हैं। कुछ लोग ये के नहीं लेंगे, डायरेक्टली यहाँ पे इक्वल टू लिख के तीनों को ऐड करके लिख देंगे, तो ना थोड़ा कंफ्यूजन होता है। के लिखेंगे ना तो इसमें टेंशन ही नहीं है कि पता है कि के क्या है, कि ये तीनों का वैल्यू जो है वही है, इसलिए मैं के टर्म्स में करता हूँ। ओके, समझा? यहाँ पे थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियोज लगाया, वो तीनों को ऐड किया ऊपर तो तीनों को नीचे भी ऐड करेंगे। फिर नीचे जो था उसको सिंप्लीफाई किया तो सेम ऊपर नीचे हो गया, उसको कट कर दिया क्योंकि जीरो नहीं है वो, तो उसका टेबल होगा ना, तो कट हो सकता है वो, तो कट किया तो वन अपॉन वन आया which is nothing but one. K का वैल्यू वन, मतलब ये हर एक Ratio वन है, तो हेंस कॉमा प्रूव्ड। चलो वीडियो पॉज करके फटाफट से नोटबुक में कॉपी करो। थर्ड वाला करते हैं, वो भी ऐसे ही एकदम सिंपल है। थर्ड वाले में दिया है if a x plus b y upon x plus y is equal to b x plus a z upon x plus z is equal to a y plus b z upon y plus z. And फिर से देखो x plus y plus z not equal to zero, जहां पे भी x plus y plus z cut होता रहेगा वहां पे हम लोग ये रीजन लिख देंगे। आपको पता चला ना इसका importance. Then show that a plus b upon two, ये शो that नहीं, show that value of each ratio is equal to a plus b upon two, ये बोलना चाह रहा है। मतलब एक Ratio, दूसरा Ratio, तीसरा Ratio, ईच Ratio तीनों का value a plus b upon two आ रहा है, ऐसे बताना है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, let this equal to this equal to this equal to k ले लेंगे उसका वैल्यू। ओके, ऐसे लिख दिया। अब के को सॉल्व करेंगे। मैं क्या बोल सकता हूँ, के इज इक्वल टू, ये तीनों न्यूमरेटर को ऐड कर सकता हूँ तो तीनों डिनोमिनेटर भी ऐड हो जाएंगे ना। क्या लिखेंगे reason, by theorem of equal ratios. तो कर दो वैसे, तो ये मैंने तीनों न्यूमरेटर्स को ऐड कर दिया, तीनों डिनोमिनेटर्स को ऐड कर दिया। ठीक है, ये मुझे कैसे पता चला कि मुझे ऐड करना है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे ना तो यहाँ पे न्यूमरेटर में एक्स वाला टर्म है नहीं और डिनोमिनेटर भी नहीं है, मतलब कुछ तो कट हो रहा है, कुछ कट होगा तो ही ऐसा मिलेगा ना। तो जब ऐड करेंगे तो शायद कट होने का चांस है यहाँ पे, क्योंकि दिख रहा है यहाँ पे x x y y z z और नीचे भी एक्स वाई जेड है, ऊपर नीचे सेम टर्म आ गया तो कैंसिल हो सकता है ना। ठीक है, तो इसलिए मैंने ऐड कर दिया। ऐड किया क्योंकि Ratio जब ऐसे इक्वल होते हैं आप ऐड सब्ट्रैक्ट कुछ भी कर सकते हैं, इसको टू से मल्टीप्लाई करके भी ऐड कर सकते हैं, जो आपके मन में आए, बट जो ऊपर किया सेम नीचे करने का, इसको बोलते हैं थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियोज। ठीक है, फिर आप ऐड कर लो, उसको बोलते हैं थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियोज। अब यहाँ पे देख लो a x a z a y, ठीक है, इनको साथ में लिख लेते हैं तो मुझे मिलेगा equal to a x plus a y plus a z. ये टर्म लिख दिया, ये टर्म लिख दिया, ये टर्म लिख दिया। अब देखो b y b x b z, इसमें भी अल्फाबेटिकली लिखो, पहले लिखो b x plus b y plus b z. नीचे क्या आएगा हमारे पास, नीचे देख लो एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एक्स हो जाएगा two x plus y plus y, y plus y हो जाएगा टू वाई, फिर z प्लस z आपके पास आ जाएगा थ्री जेड। ओके, अब देख लो ऊपर ये तीनों के पास a है, तो बार बार a क्यों लिखना है, a को कॉमन निकाल लो।
निकाल सकते हो ना कॉमन, तो x plus y plus z आ जाएगा। इसमें से a निकाल लिया तो बचा x, इसमें से a निकाला तो बचा y, इसमें से a निकाला तो बचा z, a को बाहर लिख लिया। और ये तीनों में सिमिलरली मैं b को बाहर निकाल लूंगा, निकाल सकता हूं ना सेम वे में। ओके, अब देखो यहाँ पे तीनों के पास, अच्छा ये थ्री जेड कैसे लिख लिया, z plus z तो टू जेड होता है, ये वाला मिस्टेक मत करना, तीसरा टर्म है इसलिए मैं <laughs> बोलते बोलते थ्री जेड लिख दिया उसको, टू जेड है वो। ओके, अब ये देखो इसके पास भी टू, इसके पास भी टू, इसके पास भी टू, तो बार बार टू क्यों लिखो, एक ही बार लिख देता हूँ और अंदर x plus y plus z two common निकाल लिया मैंने। फिर देखा अरे यार न्यूमरेटर में इसके पास भी x plus y plus z, इसके पास भी x plus y plus z, तो ये x plus y plus z को बाहर लिख लेते हैं ना अलग से, एक ही बार लिखना पड़ेगा। फिर जब इसमें से x plus y plus z बाहर निकला तो यहाँ पे बचा a, फिर बीच में प्लस है तो प्लस, एंड इसमें से x plus y plus z को बाहर निकाला तो यहाँ पे बचा b। नीचे तो ऑलरेडी हमने सब कुछ कॉमन ले लिया है, two into x plus y plus z, ये क्या हो गया, यहाँ पे भी x plus y plus z, यहाँ पे भी x plus y plus z, ऊपर नीचे होगा तो मैं कट कर सकता हूँ ना, तो यहाँ पे आप x plus y plus z and x plus y plus z cancel कर सकते हो। और ये जीरो नहीं है, उसका बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि अगर ये जीरो होता तो डिनोमिनेटर में जीरो आ जाता और आप जीरो से किसी भी चीज को डिवाइड नहीं कर सकते। लिखा है देखो नॉट इक्वल टू जीरो, इसका ये इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो आप नेक्स्ट स्टेप में इसको काट सकते हो, तो बचेगा क्या, ऊपर ए प्लस बी नीचे टू, है ना। तो यहाँ पे मैंने इन दोनों को काट लिया और बचा क्या, ऊपर ए प्लस बी और नीचे टू। ये रीजन लिखने मत भूलना कि x plus y plus z is not equal to zero. Reason मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया कि ये इंपॉर्टेंट क्यों होता है। तो k का वैल्यू आ गया a plus b equal to two, but k क्या है, k तो हम लोगों ने ये लिया हुआ है ना, ratio one, ratio two, ratio three, तीनों का वैल्यू k है। तो मतलब ईच Ratio, हर एक Ratio का वैल्यू k है, बट k का वैल्यू क्या है, a plus b upon two. तो मैं बोल सकता हूं देखो each ratio is equal to a plus b upon two. यही प्रूव करने बोला था, तो नीचे लिख देते हैं। तो ऐसे लिख दिया, therefore each ratio is equal to a plus b upon two, hence comma proved full stop. Okay, आया समझ में? सेकंड और थर्ड जो हमने किया ऑलमोस्ट सेम है, देखो दोनों में सिर्फ ऐड कर दिया तो काम हो गया था, बहुत ही ईजी था। वो सिर्फ चेक कर रहे थे कि आपको वेरिएबल्स ऐड करना, उसमें से कॉमन निकालना, ये सब आता है कि नहीं, वो तो आता ही है। तो सेकंड एंड थर्ड खत्म। अभी वन, फोर्थ एंड फिफ्थ, तीन क्वेश्चंस बचे हैं इसके।
तो अब देखते हैं फिफ्थ वाला क्वेश्चन। फिफ्थ में देखो, एक Ratio, दूसरा Ratio, तीसरा Ratio, एंड बोला है शो that every Ratio या each ratio is equal to x upon y. मतलब आपको इक्वल टू लेके थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज लगा के इनको ऐड सब्ट्रैक्ट जो भी ये करना है, फिर बचना क्या चाहिए, सब कुछ कट हो जाना चाहिए और बचना चाहिए एक्स अपॉन वाई, ऐसा लाना है। तो आप ओरली चेक कर लो, आप जब इन तीनों को ऐड करोगे तो क्या आएगा, थ्री एक्स प्लस एक्स हो जाएगा फोर एक्स, फिर होगा यहाँ पे एक्स नहीं है देखो, फिर माइनस फाइव वाई और यहाँ पे प्लस वाई है तो आ जाएगा माइनस फोर वाई, और ये फाइव जेड है और यहाँ पे माइनस वन जेड है तो आ जाएगा फोर जेड। तो दिख रहा है थ्री एक्स प्लस एक्स आ रहा है four x minus five y और ये क्या है प्लस वाई, तो माइनस फोर वाई एंड यहाँ पे फाइव जेड माइनस जेड आ रहा है फोर जेड, तो प्रॉब्लम आएगा, ठीक है, कट नहीं होगा। लेकिन अगर आपने इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया और फिर ऐड किया तो देखो यहाँ पे minus five y plus five y cancel होके जीरो हो जाएगा, plus five z minus five z ये भी कैंसिल होके जीरो हो जाएगा, बचेगा क्या खाली ये थ्री एक्स प्लस एक्स जो हो जाएगा फोर एक्स। अगर ऊपर फाइव से मल्टीप्लाई किया तो नीचे भी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आपको मिलेगा five x minus five z, ऊपर ऐड किया तो नीचे भी ऐड होगा, देखो five z minus five z cut हो जाएगा, minus five x plus five x वो भी कट हो जाएगा, क्या बचेगा three y plus y, three y plus y क्या होता है फोर वाई, ऊपर बचा फोर एक्स और नीचे बचा फोर वाई, फोर फोर कट, बचा क्या एक्स अपॉन वाई, हो गया ना सॉल्व। मतलब इसको कैसे सॉल्व करना है, पहले हम लोग को ये थर्ड Ratio को ऊपर नीचे फाइव से मल्टीप्लाई करना है, कर सकते हैं ना, याद है ऊपर नीचे कोई भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो, फाइव फाइव हंड्रेड, बट दोनों ऊपर नीचे दोनों ये Ratio में, ठीक है, क्योंकि फाइव से मल्टीप्लाई करना ऊपर नीचे मतलब क्या होता है, फाइव फाइव कट होके वन ही होता है। अब वन से तो मल्टीप्लाई करोगे तो कोई भी नंबर सेम ही रहता है ना, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैं ये थर्ड Ratio को फाइव से मल्टीप्लाई कर दूंगा एंड बाद में तीनों को ऐड करके थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज लगा दूंगा, तो क्या मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने तीनों Ratio देखो इक्वल टू के ले लिया, फिर ये दोनों को सेम रखा, सिर्फ ये तीसरे वाले को फाइव से मल्टीप्लाई किया ऊपर और नीचे, ठीक है, और लिख दिया multiplying numerator and denominator of third ratio by five. अब मैं लिखूंगा therefore k is equal to, मुझे क्या करना है, मुझे तीनों को ऐड करना है, कर सकता हूं क्या, कौन सी प्रॉपर्टी है, देखो ये मल्टीप्लाई करने वाली तो प्रॉपर्टी हमने रेशियोज की सीखी थी, उसके लिए कुछ लिखना नहीं पड़ा, सिर्फ यही लिखना पड़ा, कोई थ्योरम नहीं है। बट इन तीनों को मुझे ऐड करना है तो मैं लिखूंगा थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज। तो हम लोग एक बड़ा डैश बनाएंगे, और क्या करेंगे, ऊपर हम न्यूमरेटर्स को ऐड करेंगे, तो ऊपर है three x minus five y, तो नीचे आ जाएगा five z plus three y, फिर प्लस और कौन है, सेकेंड वाला है एक्स प्लस फाइव जेड, तो नीचे आ जाएगा plus y minus five x, दिख रहा है एक्स प्लस फाइव जेड के साथ y minus five x, three x minus five y के साथ five z plus three y, अब five y minus five z के साथ five x minus five z, तो यहाँ पे लिखूंगा प्लस, ऊपर आ जाएगा five y minus five z और नीचे आ जाएगा five x minus five z. पर ये लिखा तो रीज़न यहाँ पे लिखना पड़ेगा by theorem on equal ratios या थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियोज। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, नेक्स्ट स्टेप में हम लोग इसको सिंप्लीफाई कर देंगे। यहाँ पे देख लो minus five y plus five y हो जाएगा कैंसिल, यहीं पे कैंसिल कर रहे हैं इसको, ये गया और ये गया, फिर plus five z minus five z ये दोनों भी हो गया कैंसिल, तो इसको और इसको कैंसिल कर दिया। क्या बचा ऊपर, three x plus x, three x plus x क्या हो जाएगा, three x plus one x, मतलब थ्री प्लस वन फोर, साथ में एक्स आएगा तो फोर एक्स अपॉन नीचे क्या आएगा देखो, नीचे यहाँ पे plus five z minus five z दोनों कैंसिल, फिर यहाँ पे माइनस फाइव एक्स और यहाँ पे प्लस फाइव एक्स, जीरो हो जाएगा ना कैंसिल, बचा क्या three y plus y, three y plus y मतलब three y plus one y, three plus one हो जाएगा फोर, साथ में वाई है इसलिए नीचे आ जाएगा फोर के साथ वाई। अब ये फोर फोर तो ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा ना, तो नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूंगा, ये फोर वन ज़ार और ये फोर वन ज़ार कैंसिल कर दिया, क्या बचेगा नीचे, नीचे बचेगा equal to x upon y. तो k का वैल्यू आपको आ गया x upon y, but k क्या था, k तो यही था ना, ये तीन Ratio जो क्वेश्चन में दिया था वही था k। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, एवरी Ratio इसने लिखा है, एक्चुअली ईच बोलना चाहिए बट ठीक है, एवरी Ratio मतलब एक दो तीन का वैल्यू आ जाएगा x upon y। तो यहाँ पे मैंने फिर से ये तीन Ratio लिख दिए क्योंकि यही थे k, दिख रहा है, एंड उनका वैल्यू क्या आ गया, k का वैल्यू x बाय वाई, तो इसका भी x बाय वाई। आपको चाहिए तो आप each ratio equal to x upon y लिख सकते हो और फिर हेंस कॉमा प्रूव्ड लिख दो तो भी राइट मिलेगा, है ना, एकदम ईजी है भी। सिर्फ ये थर्ड Ratio को न्यूमरेटर डिनोमिनेटर फाइव से मल्टीप्लाई किया, फिर जो हमने सेकंड एंड थर्ड क्वेश्चन में किया, तीनों रेशियोज के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर्स को ऐड कर दिया by theorem of equal ratios, सब कुछ कट काट के four x upon four y मिला, जिसमें फोर फोर कट हुआ तो एक्स अपॉन वाई मिल गया। यही चाहिए था, पूछा था आपको एक्स अपॉन वाई। ओके, चलो कॉपी कर लो नोटबुक में फटाफट से।
डन। तो अपना 4.4 का थर्ड का ये सेकेंड हो गया, थर्ड हो गया एंड ये फिफ्थ हो गया। अब बचा सिर्फ फर्स्ट एंड फोर्थ, ठीक है। वो भी इजी है बट थोड़ा अलग था इन सबसे, उसमें स्टेप ज़्यादा है इसलिए मैंने वो लास्ट में कराया। चलो फर्स्ट वाला करते हैं। फर्स्ट वाले में दिया है if a into y plus z equal to b into z plus x is equal to c into x plus y. दिख रहा है Ratio नहीं है, टर्म्स दिए हुए हैं तीन, and out of A B C no two of them are equal. No two of them are equal मतलब ए और बी एक दूसरे को इक्वल नहीं है, टू ऑफ देम साथ में जोड़ी में, बी और सी इक्वल नहीं है, ए और सी इक्वल नहीं है। क्यों इक्वल नहीं है? क्योंकि अगर इक्वल हो जाएंगे तो उसने शो that में देखो क्या पूछा है, y minus z upon a into b minus c. अगर बी और सी इक्वल हो गए तो बी माइनस सी क्या आएगा, सेम माइनस सेम जीरो होगा ना, नीचे जीरो आ गया तो उसका तो क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा। तो ये शो that के बाजू में हम लोग लिखेंगे भाई तूने ये रॉन्ग दिया है, ये कर नहीं सकते, खत्म, उसको फुल मार्क्स देना पड़ेगा। इसलिए उसने लिखा है A B C no two of them are equal, मतलब बी और सी एक दूसरे को इक्वल नहीं है, सी और ए भी एक दूसरे को इक्वल नहीं है, तो ये भी जीरो नहीं हो सकता, ए और बी भी एक दूसरे को इक्वल नहीं है तो ये भी जीरो नहीं हो सकता। ये वाला जो लिखा है उसके लिए लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो Ratio नहीं है और हमको शो that में Ratio दिया हुआ है, और ये नीचे क्या टर्म्स है देखो, A B minus A C है ना, अगर ये ब्रैकेट को खोलेंगे तो क्या आएगा, A into B A B, फिर minus A into C A C, यहाँ पे आएगा B C minus B A. मतलब आपको ऐसे वाले टर्म्स चाहिए ए बी ए सी, जो यहाँ पे है ही नहीं, ए यहाँ पे है बी यहाँ पे, मल्टीप्लाई तो नहीं कर सकते ना Ratio में, ये Ratio इससे मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसे तो नहीं कर सकते। तो यहाँ पे जबरदस्ती हर एक टर्म में आपको ऐसे वाले टर्म्स लाने, A B B C A C B A, तो कैसे लाएंगे? ट्रिक क्या है, यहाँ पे देख लो, अगर मैंने इसको ए बी सी से डिवाइड कर दिया, तीनों को, तीनों को किया तो चलता है ना, सेम ए बी सी से डिवाइड किया है। फिर यहाँ देखेंगे तो ए ए कट हो जाएगा तो बचेगा बी सी, यहाँ पे बी बी कट हो जाएगा तो बचेगा ए सी, यहाँ पे सी और सी कट होगा तो बचेगा ए बी, तो अपना काम हो जाएगा ना, समझा। तो फर्स्ट स्टेप में हम लोग ये वाले टर्म्स लेके आने के लिए तीनों इक्वल टू वाले जो टर्म्स है उनको ए बी सी से डिवाइड कर देंगे। कैसे ए बी सी आया, पता चला कि जबरदस्ती इनके नीचे हमको टर्म्स चाहिए, तो इसको ए बी सी से किया तो ए कट तो बी सी मिलता है। देखो यहाँ पे बी सी है, यहाँ पे भी C into B B C है, काम आने वाला है ना आगे जाके, इसलिए फर्स्ट स्टेप में तीनों को ए बी सी से डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पे ये दिया हुआ है a into y plus z equal to b into z plus x is equal to c into x plus y. ये हर एक टर्म को हम लोग ए बी सी से डिवाइड कर देते हैं।
कर सकते हैं ना, सेम से करोगे तो इक्वल टू इक्वल टू ही रहेगा। तो मैंने सेम चीज़ वापस लिख दी, लेकिन हर एक के नीचे A B C A B C लिख दिया। अब देखो जैसे ये ए बी सी आया, यहाँ पे ए और ए कट, यहाँ पे बी है ऊपर और ये B cut, B one jar B one jar हो जाएगा ना, और ये सी वन जार सी वन जार। क्या बचा देखो, वाई प्लस जेड और नीचे बचा बी सी, ऊपर जेड प्लस एक्स और यहाँ पे ए और सी बचा, यहाँ पे ऊपर एक्स प्लस वाई और यहाँ पे ए बी बचा। मस्त आ गया ना जो हमको चाहिए। देखो हमको ए बी ए सी ये सब चाहिए था ना, तो ए बी ए सी सब मिल गया। तो हम लोग ने इसको इक्वल टू के ले लिया, लेट क्यों के लिया, ताकि बार बार ये पूरा लिखना ना पड़े, ठीक है। अब आपको फर्स्ट वाला क्या चाहिए, देखो उसको एक एक करके सॉल्व करेंगे। फर्स्ट वाला क्या है, फर्स्ट वाले का डिनोमिनेटर चेक करो। डिनोमिनेटर को अगर आप एक्सपैंड करोगे, A B minus A C है ना, ए को अंदर भेजो, A B minus A C कहाँ मिलेगा आपको, A B minus A C. लेकिन A B minus A C करोगा तो न्यूमरेटर का भी माइनस करना पड़ेगा ना, थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज लगा सकता हूँ ना इसके ऊपर ही, तो Ratio Ratio Ratio, तो दिस माइनस दिस करना है, क्यों, बिकॉज मुझे ए बी में से ए सी माइनस चाहिए इसके लिए, तो डिनोमिनेटर माइनस करूंगा तो न्यूमरेटर भी माइनस होगा। तो कैसे मिलेगा इसका देखो, तो मुझे ए बी में से ए सी माइनस करना है, तो मैंने के लिखा यहाँ पे, फिर ये वाला टर्म लिखा, फिर ये वाला टर्म लिखा। ऑर्डर चेंज कर सकते हो, इक्वल ही है ना, पहले इसको लिखो या इसको लिखो, हम लोग x इक्वल टू टू और two equal to x same ही होता है ना, तो मैंने इसको लिख लिया। अब मुझे क्या चाहिए, A B minus A C, तो अगर मैं नीचे डिनोमिनेटर्स को माइनस करूंगा तो ऊपर न्यूमरेटर भी माइनस होंगे। कौन सा theorem, theorem of equal ratios. अब ये माइनस ब्रैकेट खोलो तो ये हो जाएगा माइनस जेड और माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस एक्स। ए बी और ए सी में से ए कॉमन ले लो तो अंदर मिलेगा यहाँ पे बी और यहाँ से ए कॉमन लिया तो बचा सी। यहाँ पे देखो x और माइनस एक्स कैंसिल, बचा y minus z upon a into b minus c. तो k का वैल्यू क्या आया, y minus z upon a into b minus c. इसको नंबर टू दे दिया, y minus z upon a into b minus c दिख रहा है, यही चाहिए था ना हमको। अब नेक्स्ट क्या चाहिए, b c minus b a, ये b अंदर जाएगा तो दोनों से मल्टीप्लाई होगा ना, बी सी मतलब ये और बी ए मतलब ए बी होता है ना, तो दिस माइनस दिस करना है। तो मैं k इक्वल टू करके सिर्फ ये दो रेशियोज लिख दूंगा। तो कैसे दिखेगा ये, यहाँ देख लो, मैंने k लिखा, फिर बी सी वाला टर्म लिखा एंड बी ए वाला टर्म लिखा। बी ए और ए बी सेम होता है। अब मुझे B C minus A B चाहिए, तो अगर मुझे नीचे डिनोमिनेटर माइनस करने हैं तो न्यूमरेटर भी माइनस करने पड़ेंगे, तो y plus z minus x plus y. Okay, तो यहाँ पे जब ब्रैकेट खुलेगा तो ये बन जाएगा माइनस एक्स और ये माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस वाई।
और नीचे देखो बी सी और ए बी में से बी कॉमन, इधर बी कॉमन लिया तो बचेगा सी माइनस, और यहाँ पे बी कॉमन लिया तो बचेगा ए। इसमें क्या कट हो रहा है देखो, आपके पास y और माइनस वाई कट हो गया, क्या बचा z माइनस एक्स, और नीचे बचा b into C minus A. इसको नंबर दे दिया थ्री। तो k का वैल्यू क्या आया, z minus x upon b into C minus A, z minus x upon b into C minus A, यही चाहिए था। अब तीसरा क्या चाहिए, तीसरा चाहिए c into A minus B, c into A minus B मतलब C A minus C B, C A minus C B, दिख रहा है? तो दिस माइनस दिस करना है, तो मैं सिर्फ ये दोनों Ratio लिखूंगा के के साथ, तो कैसे आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन जानबूझकर कॉपी किया है। मुझे क्या चाहिए थर्ड वाले के लिए, C A minus C B, तो मुझे सिर्फ सी ए वाला Ratio और सी बी वाला Ratio लिखना है। देखो मैंने लिख दिया है यहाँ पे सी ए वाला और सी बी वाला के के साथ। अब मुझे C A minus C B चाहिए तो मैं डिनोमिनेटर माइनस करूंगा तो आ जाएगा ना, तो डिनोमिनेटर को माइनस किया, लेकिन डिनोमिनेटर को माइनस किया तो न्यूमरेटर को भी माइनस करना पड़ेगा by theorem of equal ratios. ये C A minus C B में देखो सी कॉमन ले लो, मैं बोल रहा हूँ C A minus C B क्योंकि ऊपर C A minus C B था, इसको A C minus B C बोलो कोई फर्क नहीं पड़ता। सी को कॉमन ले लो, यहाँ से सी गया तो बचा ए माइनस, यहाँ से सी गया तो बचा बी। ऊपर देखो ये माइनस जाएगा तो माइनस वाई, फिर ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस बन जाएगा, माइनस प्लस, और ये जेड आएगा। जेड और माइनस जेड कैंसिल, क्या बचा x minus y upon C into A minus B. ठीक है, तो आप ये क्वेश्चन मैं हटा रहा हूँ यहाँ से। तो आप इसको देखो, मुझे के का वैल्यू क्या क्या मिला, मुझे के का वैल्यू मिला y minus z upon A into B minus C, फिर के का वैल्यू ये भी मिला, फिर के का वैल्यू ये भी मिला, तीनों के ही है, तो ये तीनों वैल्यू भी इक्वल होने चाहिए ना, तो मैं नीचे लिख दूंगा फ्रॉम वन टू थ्री फोर, ये क्या आ जाएगा y minus z upon A B A into B minus C, z minus x upon B into C minus A is equal to x minus y upon C into A minus B. यही तो प्रूव करना था कि तीनों इक्वल है। ये तीनों का वैल्यू के है, देखो इसका वैल्यू भी के, इसका वैल्यू भी के एंड इसका वैल्यू भी के। तो फाइनल आंसर कैसे लिख देंगे, फाइनल आंसर लिख देंगे फ्रॉम टू थ्री एंड फोर। ठीक है, ये देखो टू थ्री एंड फोर, ये तीनों जो आए ना, ये, ये और ये, ये तीनों इक्वल है। क्यों इक्वल है? बिकॉज तीनों का वैल्यू के है। ओके, तो ये हमने प्रूव कर दिया और इसलिए लिख दिया हेंस कॉमा प्रूव। यही प्रूव करना था आपको। ये क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है पता है? अभी तक के जो थर्ड में सारे क्वेश्चन थे ना, उसमें क्वेश्चन में डायरेक्टली ये आपको दिया होता था, यहाँ पे क्या किया उन्होंने, क्वेश्चन में Ratio नहीं दिया, क्वेश्चन में तीन चीजें दे दी लेकिन वो Ratio नहीं था, उसको हमें जबरदस्ती Ratio बनाना पड़ा। कैसे? By dividing each ratio by ABC. तो ये जो पार्ट है ना, ये एक्स्ट्रा स्टेप है। इसके बाद ये एक बार मिल गया ना, उसके बाद तो ये नॉर्मल सम हो गया, क्योंकि हमको दिख रहा है A B minus A C चाहिए, तो हमने ए बी और ए सी वाला Ratio लिखा खाली। फिर क्या चाहिए था, B C minus B A, तो हमने सिर्फ बी सी और बी ए वाला लिखा। और तीसरे में चाहिए था C A minus C B, तो सी ए और सी बी का लिखा, और फिर थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज लगा के माइनस कर दिया। ओके, थोड़ा ट्रिकी है, तीन पार्ट्स है इसमें, तीनों पार्ट्स में एक सेक्शन बना देता हूं मैं। तो यहाँ पे सेक्शन बना दिया, पहले दो की जोड़ी फर्स्ट वाले में सॉल्व की, सेकंड दो जोड़ी यहाँ पे, और तीसरे में जो दो की जोड़ी है वो इधर सॉल्व कर दी। अच्छा, यहाँ पे जब भी ये दो जोड़ी साथ में लेते हैं तो फ्रॉम वन लिखना, क्योंकि ये वन इधर से तीनों इक्वल है तो दो भी तो इक्वल ही होंगे ना, इसलिए फ्रॉम वन लिखना। मैंने दो सिलेक्ट किए क्योंकि मुझे दो चाहिए हर एक के लिए। ओके, चलो कर लो कॉपी नोटबुक में। ट्रिकी है थोड़ा, इसलिए ये दो तीन बार प्रैक्टिस करना क्वेश्चन, और पहली बार कर रहे हैं तो थोड़ा डिफिकल्ट लगता ही है, बाद में ये इजी लगेगा। हो गया। फोर्थ वाला देखते हैं। फोर्थ में दिया है if y plus z upon a equal to z plus x upon b is equal to x plus y upon c, then show that. अब यहाँ पे शो that को अच्छे से ऑब्जर्व करो। ऊपर x है हमारे पास, ऊपर देखो y plus z, z plus x, x plus y वैसे टर्म्स है, यहाँ पे भी ऊपर x y z वाले सेम टर्म्स है, ठीक है। तो हम लोग कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन करके उसको लेके आ सकते हैं। और यहाँ पे नीचे ए बी सी है, यहाँ पे नीचे देखो ए बी सी वाले टर्म्स ही है, सिंगल सिंगल ही है, b plus c minus है। तो अगर मुझे b plus c minus a नीचे लाना है तो ऊपर भी this plus this minus this करना पड़ेगा ना, जो नीचे करेंगे सेम चीज ऊपर करना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल है ये, क्लियरली दिख रहा है करना क्या है, ठीक है। जो क्वेश्चन में क्लियरली नहीं दिखता ना क्या करना है, वहां पे प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे तो आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पे नीचे b plus c minus a लाना है, यहाँ पे नीचे b है, यहाँ पे c है, यहाँ पे a है, इसमें से b plus c minus a कैसे लाओगे, b में प्लस c करोगे फिर उसमें से a minus करोगे, तो b के ऊपर जो है वो c के साथ प्लस होगा और ये वाला माइनस होगा। ओके, तो कैसे सॉल्व करेंगे देखो इसको। पहले तो मैंने ये तीनों रेशियोज यहाँ पे लिख दिए और लिखा इसका वैल्यू ले लेते हैं k, ताकि हर जगह मैं k equal to ले सकता हूँ, ठीक है, बार बार ये पूरा Ratio लिखना नहीं पड़ेगा। अब मुझे क्या चाहिए, b plus c minus a, तो मैंने पहले b वाला लिख दिया, देखो z plus x upon b, फिर c वाला लिखा, फिर a वाला लिखा, ऑर्डर चेंज किया, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मुझे ये प्लस ये माइनस ये चाहिए ना, तो देखो मैंने b plus c minus a नीचे किया तो ऊपर क्या होगा, z plus x plus x plus y, फिर बीच में देखो कौन सा साइन है, minus, minus of y plus z. Okay, तो यहाँ पे मुझे मिल जाएगा z plus x फिर plus x plus y minus y plus z. Okay, b plus c minus a किया। अब यहाँ पे जगह कम पड़ेगा, इसको ब्रैकेट को खोल के बताता हूँ मैं, एक साथ डायरेक्टली नहीं करता हूँ क्योंकि यहाँ पे साइन चेंज होने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग ये ब्रैकेट को खोलेंगे तो साइन चेंज होगा, ये दोनों तो सेम रहेगा because plus है, तो यहाँ पे लिख दिया z plus x plus x plus y, ये माइनस जब अंदर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस वाई, और ये माइनस जब इसको मिलेगा तो माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस और z। क्या क्या कट हो रहा है देखो यहाँ पे, आप देखेंगे तो माइनस वाई के साथ ये plus y cut, minus z के साथ ये plus z cut. X plus x क्या होता है, x plus x होता है टू एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स। नीचे देखो कोई चेंज नहीं हो रहा, नीचे तो यही है सेम टू सेम दिख रहा है, x upon b plus c minus a, x upon b plus c minus a, ये टू आ रहा है लेकिन ये टू को हम बाद में हैंडल कर देंगे, तो इसको नंबर दे दो टू। अब नेक्स्ट आपको क्या चाहिए, सेकेंड Ratio देखो, c plus a minus b। अब यही तीन जो है इसमें c वाला पहले लिखो, फिर a का लिखो, फिर b का लिखो। देखो यहाँ पे c वाला पहले लिखा, a का उसके बाद, b का उसके बाद। ये कहाँ से मिला मुझे, ये वन से मिला। ओके, सिर्फ ऑर्डर चेंज किया बच्चों। अगर आपको पता है कि ये, ये और ये इक्वल है तो इसको पहले लिखोगे तो ये दोनों बुरा नहीं मानेंगे, इक्वल ही है ना। तो यहाँ पे सी ए बी ऐसे लिखा। अब मुझे क्या चाहिए, c plus a minus b, तो यहाँ पे भी ये दोनों प्लस होंगे और यहाँ पे ये वाला माइनस होगा। तो देखो यहाँ पे c plus a minus b किया तो दिस प्लस दिस, फिर माइनस बी है तो बी के ऊपर वाला भी माइनस होगा। ब्रैकेट खोल दो, ब्रैकेट खोलने के बाद ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस इंटू प्लस भी माइनस हो जाएगा। क्या कट होता है देखो यहाँ पे, आप चेक करेंगे तो आपको दिखेगा कि ये माइनस एक्स के साथ ये प्लस एक्स कैंसिल, ये माइनस जेड के साथ ये प्लस जेड कैंसिल। क्या मिला, y प्लस वाई हो गया टू वाई, नीचे वाला तो c plus a minus b, तो इसको नंबर दे दिया थ्री। सिमिलरली आपको नेक्स्ट क्या चाहिए, a plus b minus c, तो ये जो ऑर्डर दिया है सेम टू सेम ऐसा ही लिखेंगे, a plus b minus c ऐसा चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया, ये दिख रहा है सेम ऑर्डर। फिर क्या किया देखो, a plus b minus c ये किया था, अगर नीचे ऐसा किया तो ऊपर भी ऐसे ही करेंगे, a plus b minus c किया तो ऊपर भी y plus z plus z plus x minus x plus y. ये ब्रैकेट खोलो, minus x minus of plus हो जाएगा माइनस वाई। क्या क्या कट होगा यहाँ पे, ये माइनस वाई के साथ ये प्लस वाई कट, ये माइनस एक्स के साथ ये plus x cut, z plus z आ जाएगा टू जेड और नीचे आ जाएगा a plus b minus c जो पहले से था। जहां पे भी आपने ये एडिशन किया है ना, वहां पे by theorem of equal ratios लिखना मत भूलना, हर जगह लिखा है। देखो ये रीजन लिखना इंपॉर्टेंट है, आप कंबाइन करते हो ना तो ये थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियोज होता है। यहाँ पे ये नीचे आएगा, मैंने जब जगह किया यहाँ पे तब वो थोड़ा शिफ्ट हो गया, ठीक है।
और ये वाला इक्वल टू इरेज कर दो, हमने वो नीचे कर दिया। तो ये रीज़न लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या मिला? आपको मिला कि k का वैल्यू है two x upon b plus c minus a, k का वैल्यू है two y upon c plus a minus b, k का वैल्यू है two z upon a plus b minus c. तीनों का वैल्यू k ही है ना, तो ये तीनों भी एक दूसरे को इक्वल हो जाएंगे। कहां से मिला? फ्रॉम टू, थ्री एंड फोर। ये सब बहुत ही इजी, जो देख के क्वेश्चन में जो पूछा गया वही देख के हम सॉल्व कर रहे हैं, बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ये सिर्फ ऑपरेशंस है। ये देखा तो हमने डिनोमिनेटर में वैसे ऑपरेशंस किए, ये देखा तो डिनोमिनेटर में ऐसे ऑपरेशंस किए, ये देखा तो ऐसे किए। फिर तीनों का जो रिजल्ट आया वो तो इक्वल है, because तीनों का वैल्यू के है, तो ये तीनों मैंने इक्वल लिख दिए, ये तीनों। अब यहाँ पे मुझे टू नहीं चाहिए, देखो यहाँ पे टू नहीं है तीनों जगह, तो तीनों को हाफ से मल्टीप्लाई कर दूंगा, कर सकता हूँ ना सेम नंबर से मल्टीप्लाई, तो टू के साथ टू कट, टू के साथ टू कट, टू के साथ टू कट, टू गायब, क्या बचेगा? सिर्फ ऊपर एक्स बचेगा, नीचे वाला तो कोई चेंज नहीं हो रहा। Multiplying each ratio by half कर दिया था और यही उसने पूछा है, इसलिए हम लोग ने लिख दिया हेंस कॉमा प्रूव्ड। ओके, चलो वीडियो पॉज करो और फटाफट से कॉपी करो, ये इजी है ना, आया समझ में? एक बार अगर धीरे धीरे से स्क्रॉल करके देखना है देख लो, ये फर्स्ट पार्ट, फिर ये सेकंड पार्ट, पॉज करके कॉपी कर लो, फिर ये थर्ड पार्ट लास्ट वाला, डन। तो हमने ये फर्स्ट वाला भी कर लिया एंड हमने ये फोर्थ वाला भी कर लिया, एंड इसी के साथ अपना Practice Set 4.4 हो गया खत्म। हमने दो लेक्चर में 4.4 खत्म कर दिया। ओके, ये जो पांच क्वेश्चंस किए ना, ये पहली बार कर रहे हो, देख के थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, लेकिन हम एक्चुअली में वही करते हैं जो पूछा गया है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, जो दिया गया है वही लाना है बस। क्या यूज करके? Theorem of equal ratios use करके। लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर दो, फैला दो ये लेक्चर ताकि उनको भी थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियोज एकदम ईजी लगे। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो सब्सक्राइब। अभी तक वीडियो देख रहे हो, समझ में आया तो सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही Practice Set 4.5 का वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन आए और आप कोई इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.